Hello everyone, mission engineering academy के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है। <clears throat> Friends, जैसे कि हम सब जानते हैं कि अभी Madhya Pradesh power generation corporation limited जो है उसमें असिस्टेंट इंजीनियर की भर्ती आई है, जिसमें इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल <clears throat> और इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए, ठीक है, वैकेंसी निकाली गई है। ये जो हमारा जो सब्जेक्ट चल रहा है पावर सिस्टम, ठीक है, आप M P P G C L के लिए यदि आप प्रिपेयर करना चाहते हो तो उस पर्सपेक्टिव से आप हमारे लेक्चर्स को देख सकते हो, ठीक है। हम उसी बेस पर हमारा जो कोर्स है वो लेके चल रहे हैं। तो हमने पिछले कम से कम चौबीस टू पच्चीस लेक्चर्स डाल दिए हैं पावर सिस्टम के। हम इसको और कंटिन्यू कर रहे हैं और आपकी डिमांड पर हम उसको इसको और स्पीड से करने वाले हैं। साथ ही साथ पैरेलल में हम क्वेश्चन की प्रैक्टिस भी चला रहे हैं, ठीक है। तो आप हमारे साथ आके M P P G C L A E के लिए प्रिपेयर कर सकते हैं। तो आज की जो क्लास होने वाली है जिसमें हम बात करेंगे ट्रेवलिंग वेव्स की या फिर ट्रांजिएंट एनालिसिस इन लाइन, ठीक है। तो let's start. <clears throat> हम किसकी बात करेंगे, ट्रेवलिंग वेव की या फिर Transients in Transmission Line, ठीक है। मतलब हम क्या देखने वाले हैं, Concept Of Traveling Wave. <clears throat> तो हमें यहाँ पर ट्रेवलिंग वेव या ट्रांजिएंट्स की क्यों बात करना पड़ी Transmission Line में, तो <clears throat> क्या होता है कि देखो, जब भी स्टेडी स्टेट कंडीशन में क्या होता है कि पावर फ्लो होता है कहाँ से, जनरेशन से लोड सेंटर सेंटर की तरफ बाय Transmission Line, ठीक है। अब यदि कोई भी एबनॉर्मल कंडीशन में, ठीक है, एबनॉर्मल कंडीशन जैसे कि हम बोल सकते हैं कि लाइटनिंग सर्जेस आकर हो गई, जैसे बिजली गिरती है लाइन, है ना, तो यदि लाइटनिंग सर्ज आकर होती है तो इससे क्या होगा, लाइटनिंग सर्ज आकर होने से ये क्या करेगा, वोल्टेज ओवर वोल्टेज हो जाएगा या फिर ओवर करंट हो जाएगा। इससे क्या होता है कि जो हमारे जो इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट होंगे सिस्टम में वो डैमेज हो सकते हैं, ठीक है। तो <clears throat> इनका जो <clears throat> इलेक्ट्रिकल जो इक्विपमेंट होते हैं, ठीक है, इनको डैमेज होने से बचाने के लिए हम क्या करेंगे, इनका प्रोटेक्शन की बात करते हैं, ठीक है। इसके लिए हमें क्या करना पड़ता है, प्रोटेक्टिव डिवाइस लगाना पड़ती है। तो प्रोटेक्टिव डिवाइस भी लगाएंगे तो उसकी भी एक पर्टिकुलर लोकेशन होती है, ठीक है, हम चाहे जहां तो लगा नहीं सकते हैं। तो इसके लिए भी हमें क्या करना पड़ता है, इसके एक ऑप्टिमम लोकेशन चूज करना पड़ती है, ठीक है। तो <clears throat> इसकी लोकेशन और इसके जो डिजाइन करना हो तो इसके लिए हम क्या करते हैं, यहाँ पर ट्रांजिएंट एनालिसिस करते हैं, किसमें, ट्रांसमिशन सिस्टम में। ठीक है, तो हम इसको नोट करेंगे, हम नोट कर लेते हैं under steady state condition power flows from generating station to load center. <clears throat> If any abnormal condition, if any abnormal condition like lightning surges surges occurs, ठीक है, जब भी कोई लाइटनिंग सर्जेस आकर होगी तो ये क्या कॉज करेगी, ये कॉज करेगी कॉजेज ओवर वोल्टेज या फिर हम बोल सकते हैं over current in the system which damage <clears throat> the electrical equipments in the system. <clears throat> तो हम क्या करते हैं, तो हमको इसके लिए क्या करना पड़ेगा, इसको डैमेज होने से बचाने के लिए हम क्या करेंगे, इसके लिए प्रोटेक्शन करेंगे। ठीक है, तो हम इसके लिए क्या करेंगे, प्रोटेक्शन करेंगे। तो protection of electrical equipments from the lightning surges, protection of electrical equipment from the lightning surges, the protective device devices are to be placed at optimum at the optimum location. ठीक है, तो जो प्रोटेक्टिव डिवाइस होगी वो कौन कौन हो सकती है, ठीक है, तो प्रोटेक्टिव डिवाइस होगी कौन कौन सी, तो protective devices may be lightning arrester, lightning arrester, arcing horn, E T C. ठीक है, प्रोटेक्टिव डिवाइस क्या कौन कौन से हो सकते हैं, एक तो लाइटनिंग अरेस्टर हो सकता है, आर्किंग हॉर्न हो सकता है, ठीक है, और भी बहुत सारे ऐसे प्रोटेक्टिव डिवाइस होंगे, जैसे सर्किट ब्रेकर हो सकता है, ठीक है, ई टी सी। तो ये जो प्रोटेक्टिव डिवाइस है इनकी डिजाइनिंग करना हो तो इसके लिए हम क्या करते हैं, पर ट्रांजिएंट स्टडी करते हैं। For designing of Protective devices transient analysis are used, ठीक है। तो ये हमने नोट कर लिया जो भी मैंने आपको बताया कि हम ट्रांजिएंट एनालिसिस क्यों करते हैं, ठीक है। तो <clears throat> अब हम बात करेंगे कि देखो यहाँ पर जो वोल्टेज होगा, है ना, जो ट्रेवलिंग वेव होती है उसमें जो वोल्टेज होगा वो क्या होगा, ठीक है। तो जो ट्रेवलिंग वेव होती है उसमें वोल्टेज क्या होगा, तो ट्रेवलिंग वेव में जो वोल्टेज होगा, ट्रेवलिंग वेव में जो वोल्टेज होगा वो क्या होगा, वोल्टेज तो हो जाएगा V M sine omega t plus minus gamma x, ठीक है। ये हो गई क्या हमारी ट्रेवलिंग वेव, ठीक है। इस प्रकार से हम ट्रेवलिंग वेव को क्या करते हैं, रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। अब यदि इसकी वैल्यू यदि जीरो हुई, ठीक है, यानी प्रोपेगेशन कांस्टेंट जीरो हुआ, तो ये क्या होगा हमारा प्योर साइनसॉइड हो जाएगा, V M sine omega t. तो यहाँ पर जो गामा है वो हमारा क्या है, तो जो गामा है वो हो जाएगा हमारा क्या, प्रोपेगेशन कांस्टेंट, जिसकी वैल्यू किसके बराबर होती है, अंडर रूट जेड वाई के बराबर। हम्म तो यहाँ पर जो गामा है ये क्या है हमारा प्रोपोगेशन कांस्टेंट है, क्या है प्रोपोगेशन कांस्टेंट, प्रोपोगेशन कांस्टेंट जो गामा है इसकी वैल्यू क्या है, तो ये हो जाएगा अंडर रूट जेड वाई या अंडर रूट वाई जेड हो गया, ठीक है, जो कि किसके बराबर होगा यहाँ पर अल्फा प्लस जे बीटा के बराबर। अल्फा क्या हो गया, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि अल्फा हमारा हो जाएगा अटेन्यूएशन कांस्टेंट और बीटा क्या हो जाएगा फेज शिफ्ट। तो यहाँ पर देखो हमको दो प्रकार के नेटवर्क देखने को मिलते हैं, ठीक है, दो प्रकार के नेटवर्क देखने मिलते हैं। तो जो अल्फा होगा इसको हम बोलेंगे क्या हो जाएगा अटेन्यूएशन नेटवर्क, नेटवर्क, ठीक है। तो अटेन्यूएशन नेटवर्क ये हो जाएगा अल्फा अटेन्यूएशन नेटवर्क, जो कि क्या हो जाएगा यहाँ पर रेजिस्टेंस हो गया ये, और ये हो जाएगा हमारा क्या कंडक्टेंस, ठीक है, ये हो गया हमारा कंडक्टेंस। इसी प्रकार जो बीटा होता है इसको बोलेंगे हम फेज शिफ्ट नेटवर्क। तो जो फेज शिफ्ट नेटवर्क होगा वो क्या हो, किसको रिप्रेजेंट करेगा, तो ये हो गया इंडक्टेंस और ये हो गया हमारा क्या कैपेसिटेंस, ठीक है। तो ये हो गया हमारा क्या फेज शिफ्ट नेटवर्क। तो देखो जब भी यहाँ पर क्या होता है एनर्जी का ट्रांसफॉर्मेशन होगा इंडक्टेंस और कैपेसिटेंस के बीच में, ठीक है, तो ये दोनों की एनर्जी क्या होती है बराबर होती है। तो यहाँ पर इस प्रकार से हम लिख सकते हैं half L I square is equal to क्या हो जाएगा ये हाफ सी we square, ठीक है। मतलब यहाँ पर जो वोल्टेज होगा वो क्या होगा, तो यहाँ पर जो एनर्जी ट्रांसफॉर्मेशन टेक्स प्लेस, मतलब जो एनर्जी ट्रांसफॉर्मेशन यहाँ पर होगा तो यहाँ पर वोल्टेज क्या होगा, तो यहाँ से हम फाइंड कर सकते हैं कि जो वोल्टेज हो जाएगा वो हो जाएगा आई और ये हो जाएगा एल बाई सी, ठीक है। ये हो जाएगा क्या हमारा वोल्टेज हो जाएगा यहाँ पर। तो ये तो हमने ये देख लिया कि हम ट्रांजिएंट एनालिसिस का कहाँ यूज करते हैं, तो हम यूज करते हैं प्रोटेक्टिव डिवाइस को यदि हमको डिजाइन करना हो, और इसको हम कहाँ पर लोकेट करना है, कहाँ पर, पावर सिस्टम में। तो इसके लिए हमने बात कर ली कि हम इसकी स्टडी करते हैं, या हमारी ट्रेवलिंग हो गई है जिसको हम रिप्रेजेंट करेंगे V M sine omega t plus minus gamma x. ये क्या हो जाएगा, ये हमारा प्रोपेगेशन कांस्टेंट है। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि ये क्या है अल्फा प्लस जे बीटा, ये होगा अटेन्यूएशन और ये हो जाएगा बीटा यानी कि फेज शिफ्ट। तो अटेन्यूएशन नेटवर्क क्या किसे रिप्रेजेंट करेंगे, ये होगा हमारा अटेन्यूएशन नेटवर्क और ये क्या हो जाएगा फेज शिफ्ट नेटवर्क बीटा, ठीक है। तो यहाँ पर जब भी एनर्जी ट्रांसफॉर्मेशन होता है तो इससे हम ये देख सकते हैं कि दोनों एनर्जीज आपस में इक्वल होगी, जिससे हमने देखा कि जो वोल्टेज हो जाएगा वो क्या हो जाएगा I into under root L by C, ठीक है। अब ये हमको पता ही है कि ये under root L by C क्या है, तो under root L by C है क्या हमारा सर्ज इम्पेडेंस, क्या है हमारा सर्ज इम्पेडेंस है। तो वोल्टेज क्या होगा I into surge impedance Z S के बराबर है। देखो यहाँ ये लॉसलेस लाइन हुई ना, यहाँ पर कोई भी एक्टिव पावर लॉस नहीं हो रहा है, ठीक है, मतलब ये क्या है लॉसलेस लाइन है, ठीक है। तो ये हो गई हमारी लाइन जिसके बारे में हमने बात कर ली है।
अब हम इसमें आगे बात करेंगे, ठीक है, तो अब हम इसमें यहाँ पर बात करेंगे ट्रेवलिंग वेव को। तो जो ट्रेवलिंग वेव जब भी हम इंसिडेंट इनपुट देते हैं, ठीक है, तो <clears throat> क्या होता है कि जो हमारा जो सर्ज इम्पिडेंस होता है वो किसी पॉइंट पे जाके क्या हो जाता है, चेंज हो जाता है। तो चेंज होगा तो जिससे कि क्या होगा, तो इससे हमारा ये होगा कि <clears throat> एक दो वेव यहाँ पर आ, मतलब ये डिवाइड हो जाती है टू पार्ट में। एक तो हो जाएगा जो कि ट्रांसमिट हो जाएगा जिसको हम रिफ्रैक्टेड बोल देंगे, और एक जो होगा वो वापस आ जाएगा यानी कि रिफ्लेक्ट हो जाएगा। तो हम उसकी बात करेंगे, ठीक है। तो मैंने क्या बताया यहाँ पर, तो मैंने ये बताया है, है ना, क्या हो रहा है कि ट्रेवलिंग वेव में, ठीक है, का जैसे कि हमने इंसिडेंट यानी कि इनपुट दिया है ना, और जहां पर सर्ज इम्पिडेंस या सॉरी कैरेक्टरिस्टिक इम्पिडेंस जब भी चेंज होता है तो वहां पर क्या होता है कि ये करंट जो होगा इंसिडेंट करंट हमारा टू पार्ट में यहाँ डिवाइड हो जाएगा। एक तो कुछ पार्ट है जो कि ट्रांसमिट हो जाएगा और कुछ पार्ट जो होगा वो कि क्या हो जाएगा, रिफ्लेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो उसको हम कैसे बोल सकते हैं, when when traveling wave arrives at the discontinuity, when when traveling wave arrives at the discontinuity, discontinuity का मतलब ये हो रहा है जहां पर क्या होता है हमारा कैरेक्टरिस्टिक इंपिडेंस से क्या हो रहा है, चेंज हो रहा है।
Discontinuity in a line where where characteristic impedance Z C changes। ठीक है, डिसकंटिन्यूटी से मतलब ये है कि जहां पर कैरेक्टरिस्टिक इंपिडेंस क्या हो रहा है, चेंज हो रहा है। Some some adjustment takes place. ठीक है, वो एडजस्टमेंट क्या होता है, तो देखो यहाँ पर क्या हो रहा है, जैसे ही हमने यहाँ पर क्या दे दिया तो ये हो जाएगा हमारा क्या, इनपुट। ठीक है, इनपुट हो जाएगा। इसको हम बोल देंगे यहाँ पर वोल्टेज V है, ठीक है, और करंट क्या है, I है। ठीक है, ये हमारा क्या हो जाएगा, इनपुट हो जाएगा। तो यहाँ से क्या होगा होगा तो यहाँ से ये होगा कि ये हमारा क्या हो जाएगा, ट्रांसमिट हो जाएगा। ठीक है, तो ये जो ट्रांसमिट हो जाएगा और एक यहाँ से क्या होगा, वापस क्या हो जाएगा, रिफ्लेक्ट हो जाएगा, है ना। तो ये हो जाएगा हमारा क्या, इंसिडेंट, ये हो जाएगा हमारा क्या, रिफ्लेक्ट, और ये हो जाएगा हमारा ट्रांसमिटेड, या फिर हम इसको इन अनदर वर्ड ये भी बोल सकते हैं रिफ्रैक्टेड। ठीक है, रिफ्रैक्टेड। तो देखो ये जो रिफ्लेक्ट रिफ्लेक्टेड होगा, ये इसको हम बोल देंगे क्या, we dash और I dash से डिनोट करेंगे, ये we dash और I dash हो जाएगा। ठीक है, और जो ट्रांसमिटेड होगा ये हो जाएगा हमारा वी डबल डैश और I double dash. ठीक है, तो जो इंसिडेंट वेव होगी उसके लिए करंट क्या होगा, तो यहाँ पर हम लिख देंगे इंसिडेंट करंट, इंसिडेंट वेव। तो इंसिडेंट वेव के लिए जो करंट हो जाएगा वो हो जाएगा क्या, we by, देखो ये जो लाइन है ये क्या है, इसका इम्पिडेंस क्या है, सर्ज इम्पिडेंस है। ठीक है, यहाँ पर क्या हो जाएगा, इम्पिडेंस क्या हो जाएगा हमारा, सर्ज इम्पिडेंस हो जाएगा। इधर जो होगा वो सर्ज इम्पिडेंस होगा और इधर जो होगा वो जेड एल लोड इम्पिडेंस होगा। तो वी क्या हो जाएगा, डिवाइड बाय जेड एस हो जाएगा इंसिडेंट वेव। और जो रिफ्लेक्टेड होगा वो क्या होगा, रिफ्लेक्टेड वेव। तो रिफ्लेक्टेड वेव जो करंट होगा उसको हम कैसे डिनोट कर रहे हैं, I dash से। तो ये हो जाएगा I dash, जो कि किसके बराबर हो जाएगा, voltage V dash divide by surge impedance Z S. और एक हो जाएगा हमारा ट्रांसमिटेड, ट्रांसमिटेड वेव या फिर हम उसको बोल सकते हैं क्या, रिफ्रैक्टेड, रिफ्रैक्टेड, जिस पर करंट क्या हो जाएगा आई, जिसको हम डिनोट कर रहे हैं किससे, I double dash से। तो ये I double dash जो होगा ये क्या हो जाएगा, तो ये हो जाएगा we double dash, ठीक है, और डिवाइड बाय इधर क्या हो जाएगा लोड, जिधर ट्रांसमिट हो रहा है लोड को ट्रांसमिट हो रहा है, तो यहाँ पर इम्पिडेंस क्या हो जाएगा, जेड एल हो जाएगा, क्या हो जाएगा, जेड एल हो जाएगा, ठीक है। तो ये हमारे यहाँ पर इंसिडेंट वेव के लिए करंट हो गया, ये रिफ्लेक्टेड वेव के लिए हो गया, और ये हो गया ट्रांसमिटेड वेव के लिए। अब हम यहाँ पर हम बात करें तो <clears throat> हमें यहाँ पर जो कॉफिशिएंट होंगे उनकी भी बात करना पड़ेगी, ठीक है। तो पहले अब हम यहाँ पर कॉफिशिएंट्स की बात कर लेते हैं। तो जो हमारे कॉफिशिएंट होंगे उनकी बात करते हैं। तो सबसे पहले देखो जो कॉफिशिएंट होंगे वो क्या होंगे। कॉफिशिएंट की बात करें तो सबसे पहले हम बात करेंगे किसकी, ट्रांसमिशन कॉफिशिएंट ऑफ वोल्टेज की बात करेंगे। किसकी बात करेंगे, देखो ये जो ट्रांसमिटेड वेव है इसके लिए कॉफिशिएंट की बात करेंगे और ये जो रिफ्लेक्टेड है इसके लिए बात करेंगे, ठीक है। तो पहले हम बात करेंगे transmission coefficient, transmission coefficient of voltage, transmission coefficient of voltage, ठीक है, ट्रांसमिशन कॉफिशिएंट ऑफ वोल्टेज। तो जो ट्रांसमिशन कॉफिशिएंट ऑफ वोल्टेज है इसको हम डिनोट कैसे करेंगे, तो ये हो जाएगा हमारा टी वी, ठीक है। और ये जो टी वी होगा ये क्या होगा, तो टी वी हो जाएगा हमारा we double dash, यानी कि ट्रांसमिटेड, ट्रांसमिशन कॉफिशिएंट यानी कि ट्रांसमिटेड कितने में से, जो इनपुट दिया उसमें से, तो जो इनपुट था वो हमारा क्या है, ये वी है, तो V double dash by V ये हो जाएगा हमारा क्या, ट्रांसमिशन कॉफिशिएंट। अब नेक्स्ट हो जाएगा वो हो जाएगा ट्रांसमिशन कॉफिशिएंट ऑफ करंट, ठीक है, ट्रांसमिशन कोएफिशिएंट ऑफ करंट, इसको हम कहाँ से डिनोट करेंगे, तो इसको हम डिनोट करेंगे टी आई से, ठीक है, ठीक है। तो ये जो टी आई होगा ये क्या हो गया, जो ट्रांसमिशन कॉफिशिएंट ऑफ करंट हो जाएगा। तो ये अगेन देखो हम बात कर रहे हैं किसके, ट्रांसमिशन कॉफिशिएंट की, मतलब कितना ट्रांसमिट हो गया डिवाइड बाय कि, कितने में से, ओवरऑल में से, ओवरऑल इंसिडेंट कितना हो जाएगा आई, तो ये हो जाएगा हमारा I double dash divide by I, ये हो जाएगा हमारा क्या, ट्रांसमिशन कॉफिशिएंट ऑफ करंट, ठीक है। अब हम जो नेक्स्ट ऐड करने वाले हैं वो क्या होगा, तो जो नेक्स्ट ऐड करेंगे वो हो जाएगा, जो थर्ड होगा वो हो जाएगा रिफ्लेक्शन कोएफिशिएंट के, reflection coefficient of voltage. Reflection coefficient क्या होगा वोल्टेज का, तो वो उसको हम डिनोट करेंगे किससे, रिफ्लेक्शन के लिए आर और वोल्टेज के लिए क्या लगा देंगे हम, वी लगा देंगे। तो ये जो आर वी होगा वो क्या हो जाएगा, तो वो हो जाएगा, रिफ्लेक्शन की बात करें तो रिफ्लेक्टेड वोल्टेज कितना है, V dash divide by incident voltage क्या हो जाएगा हमारा वी। तो ये हो गया हमारा रिफ्लेक्शन कोएफिशिएंट। और फोर्थ हो जाएगा reflection coefficient of current, reflection coefficient of current, इसको हम डिनोट करेंगे किससे, तो ये हो जाएगा रिफ्लेक्शन का आर और करंट के लिए हम क्या कर देंगे, आई कर देंगे, ठीक है। तो रिफ्लेक्शन कोएफिशिएंट ऑफ करंट क्या हो जाएगा, आर आई। तो वही जो रिफ्लेक्शन करंट कितना होगा, तो रिफ्लेक्शन करंट हो जाएगा I dash और डिवाइड बाय इंसिडेंट करंट कितना हो जाएगा, तो ये हो जाएगा आई। तो ये हो गया हमारा, ये हमारे चारों कोएफिशिएंट हो गए, जिसमें हमने बात कर ली ट्रांसमिशन के लिए जो कोएफिशिएंट होगा वो वोल्टेज के लिए क्या हो जाएगा, V double dash by V. वही ट्रांसमिशन कोएफिशिएंट ऑफ करंट क्या हो जाएगा, I double dash by I. इसी प्रकार रिफ्लेक्शन के लिए भी हमने दो कोएफिशिएंट की बात कर ली है, जो कि आर वी हो जाएगा we dash by we और जो रिफ्लेक्शन कोएफिशिएंट ऑफ करंट होगा आर आई वो क्या होगा, I dash by आई। अब हम आगे बात करते हैं, सॉरी मैंने एक चीज यहाँ पर थोड़ा सा मिस कर दी, ठीक है। जैसे कि मैंने आपको ये बताया था कि जो रिफ्लेक्टेड वेव है, है ना, रिफ्लेक्टेड वेव, ठीक है, जब मैंने रिफ्लेक्टेड वेव बताई थी तो उसके लिए करंट मैंने क्या बोला था, I dash. But देखो रिफ्लेक्टेड करंट क्या है, रिवर्स जा रहा है, ठीक है, इंसिडेंट के क्या जा रहा है, अपोजिट जा रहा है, जबकि ट्रांसमिटेड हो रही है दोनों सेम डायरेक्शन में जा रहे हैं। तो ये जैसे ही रिफ्लेक्टेड जा रहा है तो इसका मतलब हम क्या करेंगे यहाँ पर, है ना, यहाँ पर निगेटिव साइन यूज करेंगे, ठीक है। तो वो मैंने थोड़ा मिस कर दिया था, जिसको आप ऐड करोगे, ठीक है। आप यहाँ पर क्या करोगे, माइनस का we dash, ठीक है, माइनस का रिफ्लेक्टेड वोल्टेज यानी V dash divide by Z dash, ठीक है, इसका हमको ध्यान रखना है, ठीक, कि इसका साइन क्या होगा, निगेटिव आने वाला है, ठीक।
देखो अब हम यहाँ पर एक लाइन ले रहे हैं, ठीक है, जिसमें कि हम ट्रेवलिंग वेव का आगे एनालिसिस करेंगे। देखो ये क्या है, लाइन है जिसका इम्पिडेंस क्या है, सर्ज इम्पिडेंस जेड एस है। यहाँ पर मैंने वोल्टेज दे दिया इनपुट, ठीक है, ये वोल्टेज इनपुट दिया और ये मेरा इंसिडेंट वोल्टेज भी और इंसिडेंट करंट है। और यहाँ पर मैंने क्या कर दिया, लोड इम्पिडेंस हमारा ये कनेक्ट हो गया, ठीक है। तो इसके अक्रॉस में यहाँ पर हमारा ये ट्रांसमिटेड वोल्टेज होगा we double dash, ठीक है, ये हो गया ट्रांसमिटेड वोल्टेज। यहाँ पर हमारा क्या करंट फ्लो होगा, ट्रांसमिटेड करंट फ्लो होगा, ठीक है। कौन सा करंट फ्लो होगा, ट्रांसमिटेड करंट फ्लो होगा, ठीक है। अब जैसे कि मैंने आपको बताया कि यहाँ पर क्या होगा, रिफ्लेक्शन होने वाला है। तो रिफ्लेक्शन होगा तो जिससे क्या होगा, तो रिफ्लेक्शन होने से यहाँ पर वोल्टेज होगा क्या, ये रिफ्लेक्शन करंट I dash होगा, ठीक है। रिफ्लेक्शन करंट क्या होगा, I dash होगा। और साथ ही साथ यहाँ पर क्या होगा, हमारा वोल्टेज भी होगा जो कि क्या होगा, रिफ्लेक्टेड होगा, ठीक है। ये मेरा रिफ्लेक्टेड करंट हो रहा है, ठीक है। अब हम जब भी <clears throat> अभी ये क्या है, यहाँ पर नेगेटिव साइन को डिनोट कर रहा है, ठीक है, यानी कि ये जो इसकी है नेचुरल वैल्यू है जो कि शो हो रही है, जो कि यहाँ पर रिफ्लेक्शन हो रहा है। बट हम यहाँ पर क्या चेंज करने वाले हैं, तो हम यहाँ पर चेंज ये करने वाले हैं कि हम इसकी जो डायरेक्शन है उसको क्या करेंगे, इधर की ओर दिखाएंगे। मतलब हम इसको क्या दिखाने वाले हैं, यहाँ पर निगेटिव दिखा देंगे। <clears throat> तो अभी यहाँ पर हम देखें तो देखो ये जो वोल्टेज है, ठीक है, ये वोल्टेज क्या है, सर्किट के ओवरऑल वोल्टेज के बराबर होगा। तो यहाँ पर ये वोल्टेज जो है किसके बराबर हो जाएगा, this voltage plus this voltage. तो यहाँ पर जो वोल्टेज होगा V कितना हो जाएगा, तो वोल्टेज V हो जाएगा यहाँ पर दोनों वोल्टेज का समेशन, यानी कि reflected voltage plus transmitted voltage plus transmitted voltage. इसी प्रकार करंट भी क्या हो जाएगा, समेशन होगा दोनों का, किसका, तो ये इंसिडेंट करंट जो होगा ये समेशन होगा किसका, रिफ्लेक्टेड करंट का और ट्रांसमिटेड करंट का। तो ये हो जाएगा I dash plus I double dash, ठीक है। अब यहाँ पर हम सर्किट में क्या चेंज करने वाले हैं, तो अब हम सर्किट में थोड़ा ये चेंज करने वाले हैं कि हम इसकी डायरेक्शन को क्या कर देंगे, इधर दिखाने के बजाय हम इधर दिखाएंगे, ठीक है। तो हम एक नया यहाँ पर लाइन ड्रा करेंगे, तो न्यू लाइन ड्रा करेंगे, तो जिसमें हम ये देख रहे हैं सर्ज इम्पीडेंस, ठीक है, और ये क्या हो जाएगा हमारा I dash. अब इसके इसके रिस्पेक्ट में ये I dash जो है वो क्या लिखा जाएगा, निगेटिव लिखा जाएगा, ठीक है। क्या लिखा जाएगा, निगेटिव लिखा जाएगा। और ये जो वोल्टेज है we dash, ये भी हम क्या लिखेंगे, निगेटिव लिखेंगे, ठीक है। ये क्या है, इम्पीडेंस हो जाएगा जेड एल। यहाँ पर जो ट्रांसमिटेड वोल्टेज होगा ये we double dash, और यहाँ पर ये हमारा ट्रांसमिटेड करंट फ्लो होगा I double dash, ठीक है। तो यहाँ से हमें क्या निकल के आ रहा है, तो यहाँ से ये निकल के आ रहा है, देखो जो हमारा वोल्टेज है वी, वो किसका समेशन हो जाएगा, तो वोल्टेज हो जाएगा निगेटिव रिफ्लेक्टेड वोल्टेज। इसके रिस्पेक्ट में वोल्टेज क्या होगा, हम इसकी पोलैरिटी को चेंज कर रहे हैं, ठीक है, तो पोलैरिटी को चेंज कर रहे हैं तो ये निगेटिव हो जाएगा, माइनस के V dash plus V double dash, ठीक है। और इसी प्रकार करंट की बात करें, देखो हम करंट की बात कर रहे हैं तो करंट में देखो क्या चेंज आ रहा है, तो करंट में भी चेंज क्या आ रहा है, तो करंट में यहाँ पर ये चेंज हो रहा है कि देखो करंट जो है इसके रिस्पेक्ट में ये करंट क्या है, निगेटिव होगा, क्योंकि एक्चुअल डायरेक्शन इसकी क्या थी, रिफ्लेक्टेड की क्या है, अपोज कर रही थी। बट यहाँ पर हम इसको यदि सपोर्ट में दिखाना है तो इसके लिए हमको इसको क्या करना पड़ेगा, निगेटिव लिखना पड़ेगा, ठीक है। क्या करना पड़ेगा, निगेटिव लिखना पड़ेगा। तो ये हो जाएगा मेरा क्या, I dash, negative I dash plus I double dash, ठीक है। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, शिफ्टिंग करेंगे इनको इधर दोनों को करेंगे, जिससे हमको क्या मिलेगा, ट्रांसमिशन वोल्टेज और ट्रांसमिटेड करंट मिलेगा। तो यहाँ से हमें क्या देखने के लिए मिल रहा है, तो हमें यहाँ से ये देखने के लिए मिल रहा है कि जो transmission voltage V double dash है ये क्या हो जाएगा, तो देखो ये जो वोल्टेज होगा ये हो जाएगा क्या, ये हो जाएगा V plus we dash, ठीक है। ये हो गया क्या, we double dash की वैल्यू, ठीक है। ये मेरा क्या हो जाएगा, ट्रांसमिटेड वोल्टेज।
voltage, ठीक है। और करंट क्या हो जाएगा, तो देखो ये जो करंट I double dash क्या हो जाएगा, ये I dash उधर चला जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आई प्लस I dash हो जाएगा, ठीक है। तो ये एक हमारी एक अगेन एक न्यू इक्वेशन ड्रा हो गई है, ठीक है। इसे हम क्या बोलेंगे, ये हो जाएगा ट्रांसमिटेड वेव ऑफ वोल्टेज और ये क्या हो जाएगा करंट, ठीक है, ये हो गया। तो अब यहाँ से हम क्या कर सकते हैं, तो इन दो इक्वेशन की हेल्प से हम जो कॉफिशिएंट्स है उनमें हम रिलेशन ड्रा कर सकते हैं, ठीक है। हम क्या कर सकते हैं, रिलेशन ड्रा कर सकते हैं। तो हम नेक्स्ट आगे क्या देखेंगे, तो हम ये देखेंगे, तो ये जो है यहाँ पर हो जाएगा क्या, रिलेशन शो करेगा, रिलेशन बिटवीन कोएफिशिएंट, ठीक है, रिलेशन बिटवीन कोएफिशिएंट्स, ठीक है। तो यदि हम यहाँ पर जो इक्वेशन लेंगे, फर्स्ट इक्वेशन ले लेंगे, ठीक है, सबसे फर्स्ट केस, फर्स्ट केस जो हमने ले लिया क्या है, v double dash is equal to क्या होता है, v plus v dash, ठीक है। अब जब हम इस इक्वेशन को v से डिवाइड करेंगे, ठीक है, v और ये हो जाएगा v by we और ये हो जाएगा क्या, v dash by we, ठीक है। तो ये तो कैंसिल आउट हो जाएगा। अब बताओ v double dash by v क्या हमने देखा था, ठीक है, v double dash divide by v ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारा ट्रांसमिशन कोएफिशिएंट ऑफ वोल्टेज, ठीक है, जो कि किसके बराबर हो जाएगा, v by we one हो गया plus v dash by v क्या हो जाएगा, तो v dash by we हो जाएगा हमारा रिफ्लेक्शन कोएफिशिएंट ऑफ वोल्टेज के बराबर। तो ये हो जाएगा हमारा क्या, रिफ्लेक्शन कोएफिशिएंट ऑफ वोल्टेज, ठीक है। तो ये एक तो हमारा इंपॉर्टेंट रिलेशन आ गया है, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट रिलेशन आ गया, रिलेशन आ गया ट्रांसमिशन कोएफिशिएंट ऑफ वोल्टेज किसके बराबर हो जाएगा, one plus reflection coefficient of voltage के बराबर, ठीक है। इसी प्रकार जब हम नेक्स्ट बात करेंगे, ठीक है, सेकंड, ठीक है, नेक्स्ट केस में बात करेंगे तो I double dash क्या हो जाएगा, I double dash हो जाएगा यहाँ पर आई प्लस I dash, ठीक है। अब जब इसे भी हम क्या करेंगे, आई से डिवाइड करेंगे, ठीक है, ये हो जाएगा I double dash divide by I is equal to I plus I और ये हो जाएगा I dash by आई, ठीक है। तो हमने यहाँ पर देखा करंट के लिए जो कॉफिशिएंट देखा तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा ट्रांसमिशन कॉफिशिएंट ऑफ करंट, और ये क्या हो जाएगा रिफ्लेक्शन कॉफिशिएंट ऑफ करंट। तो हम इसको इस प्रकार से लिख सकते हैं, ठीक है। हम इसको किस प्रकार लिख सकते हैं, तो ये हो जाएगा हमारा क्या, टी आई, ठीक है, ये हो गया टी आई जो कि किसके बराबर हो जाएगा, वन प्लस are आई के बराबर हो जाएगा। ये भी हमारा क्या हो जाएगा, इंपॉर्टेंट हो जाएगा। तो टी आई क्या हो जाएगा, वन प्लस are आई हो जाएगा, ठीक है। तो इसका भी हमें ध्यान रखना है। अब एक केस और बन सकता है, ठीक है, वो क्या हो जाएगा, तो जो थर्ड केस होगा, ठीक है, थर्ड केस जो होगा उसकी हम बात करें तो देखो थर्ड केस देखें तो जो आरवी होता है वो क्या होता है, ठीक है। थर्ड केस देखें तो जो आरवी होता है वो क्या होता है, तो जो आरवी होता है यानी कि रिफ्लेक्शन कॉफिशिएंट ऑफ वोल्टेज, ठीक है, ये क्या हो जाएगा, रिफ्लेक्शन कॉफिशिएंट ऑफ वोल्टेज, जो कि किसके बराबर हो जाएगा, V dash divide by V के बराबर, ठीक है। ये क्या है, रिफ्लेक्शन कॉफिशिएंट ऑफ वोल्टेज। देखो हमने क्या देखा था, हमने ये देखा था कि देखो जो I dash है वो किसके बराबर है, तो वो हो जाएगा माइनस के we dash बटा जेड डैश के बराबर है, ठीक है। और ये क्या हो जाएगा, ये रिफ्लेक्शन की हो जाएगी बात, ठीक है। और जो इंसिडेंट था उसके लिए क्या करंट की वैल्यू थी, तो वो हो जाएगा we by Z S, ठीक है, क्या हो जाएगा, we by Z S हो जाएगा। तो हम यहाँ से क्या करेंगे, we dash की वैल्यू और वी की वैल्यू रख देंगे, ठीक है। तो यहाँ से हमने देखा तो हमें क्या मिला, आरवी की वैल्यू, तो आरवी की वैल्यू हो जाएगा we dash, we dash क्या हो जाएगा, minus I dash into Z S divide by V की वैल्यू क्या हो जाएगी, आई इंटू जेड एस। तो हम क्या करेंगे, जेड एस से जेड एस को क्या कर देंगे, कैंसिल आउट कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ से देखो जो आरवी मिल रहा है वो क्या हो जाएगा, तो आरवी हो जाएगा, ये हो जाएगा माइनस के I dash बटा आई, और I dash बटा आई क्या होता है, तो I dash बटा आई तो क्या होता है, आर आई होता है, ठीक है। हम क्या जानते हैं, we know that, हम जानते हैं कि जो आर आई है उसकी वैल्यू क्या होती है, I dash बटा आई होती है, ठीक है। तो हम यहाँ से लिख देंगे कि जो आरवी है वो किसके बराबर हो जाएगा, negative of reflection coefficient of current के बराबर हो जाएगा, ठीक है। तो ये हमने क्या देख लिए, तो अब हमने बात कर ली किसकी, रिलेशन की भी बात कर ली है। तो तीनों कॉफिशिएंट के बीच में हमने रिलेशन देख लिया, जहाँ पर हमने देखा कि ट्रांसमिशन कॉफिशिएंट ऑफ वोल्टेज क्या हो जाएगा, one plus reflection coefficient of voltage. इसी प्रकार ट्रांसमिशन कॉफिशिएंट ऑफ करंट किसके बराबर हो जाएगा, one plus रिफ्लेक्शन कोएफिशिएंट ऑफ करंट, और जो रिफ्लेक्शन कोएफिशिएंट ऑफ वोल्टेज होगा वो किसके बराबर हो जाएगा, negative value of reflection coefficient of current के बराबर हो जाएगा, ठीक है। तो ये तीनों केस आपने बात कर ली है, ठीक है। अब जब भी लाइटनिंग सर्जेस होती है, ठीक है, तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, कुछ केसेस के यहाँ पर स्टडी करने वाले हैं, ठीक है। तो जैसे कि फर्स्ट केस होने वाला है जिसमें हम बात करेंगे कि जो लाइन टर्मिनेट होगी वो कहाँ हो जाएगी, टी जंक्शन पे होगी, ठीक है। तो अब हम यहाँ पर इसमें कुछ केसेस की स्टडी करने वाले हैं, ठीक है। तो जो हमारा जो फर्स्ट केस होने वाला है, ठीक है, फर्स्ट केस होने वाला है है ना, फर्स्ट केस होने वाला है कि जो हम लोड इम्पिडेंस मान रहे हो किसके बराबर होगा, वो मान लो कि हम पैरेलल लाइन, ठीक है, पैरेलल लाइन बोल सकते हैं, या फिर हम उसको क्या बोल देंगे, टी जंक्शन, ठीक है। हम बात करेंगे किसकी, टी जंक्शन, ठीक है, टी जंक्शन की। तो इसमें क्या हो रहा है, ठीक है, कि जब भी यहाँ पर लाइटनिंग सर्ज आकर हो रही है, ठीक है, यहाँ पर इंसिडेंट जा रहा है, तो ये हो जाएगा हमारा क्या, वी और आई, और ये क्या हो जाएगा हमारा टी हो जाएगा, ये टी हो जाएगा। तो ये जो लाइन है इसके लिए देखो ये जो इम्पिडेंस है ये क्या है, surge impedance Z S one, इसके लिए क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा जेड एस टू, और इसके लिए हो जाएगा क्या, जेड एस थ्री। यहाँ पर जो वोल्टेज होगा वो क्या होने वाला है, तो ये हो जाएगा transmitted voltage V double dash. यहाँ पर ये आई टू करंट है जो कि ट्रांसमिटेड करंट होगा, और ये I three होगा जो कि क्या हो जाएगा हमारा ट्रांसमिटेड करंट होगा, और ये हो जाएगा हमारा क्या, यहाँ से रिफ्लेक्शन भी होगा, तो ये हो जाएगा we dash I dash, ठीक है। ये we one क्या हो जाएगा, we dash I dash हो जाएगा।
तो यहाँ से हमें क्या देखने मिल रहा है, यहाँ से हमें ये देखने लिए मिल रहा है कि जो ट्रांसमिशन वोल्टेज होगा ये हो जाएगा we double dash क्या हो जाएगा, we plus we dash के बराबर हो जाएगा। यानी कि जो हमारा we dash है वो किसके बराबर हो जाएगा, V double dash minus V। साथ ही साथ जो करंट है I double dash ये क्या हो जाएगा, तो करंट I double dash हो जाएगा आई प्लस I dash के बराबर, ठीक है। I double dash क्या हो जाएगा, आई प्लस I dash के बराबर। तो देखो यहाँ पर ये जो है इसको हम मान लेते हैं क्या, I double dash, ठीक है, यहीं से ट्रांसमिट हो रहा है। तो ये I double dash किसके बराबर हो जाएगा, ये हो जाएगा I two dash, I two double dash और I three double dash के बराबर हो जाएगा, के बराबर हो जाएगा, ये हो जाएगा I two double dash plus I three double dash के बराबर हो जाएगा, जो कि किसके बराबर हो रहा है, आई प्लस I dash के बराबर हो रहा है, ठीक है। अब हम बात करें तो देखो ये जो I two double dash current है ये किसके बराबर हो जाएगा, तो I two double dash current है V double dash divide by Z S two plus I three double dash किसके बराबर हो जाएगा, तो I three double dash जो होगा ये बराबर हो जाएगा V double dash divide by Z S three, जो कि इक्वल होगा आई, आई क्या हो जाएगा तो V divide by Z S one, ठीक है, वी जेड एस वन के बराबर हो जाएगा। और ये जो रिफ्लेक्टेड करंट है ये क्या होता है, निगेटिव वैल्यू होगी V divide by Z S one, ठीक है। तो इस प्रकार से ये हमारी एक इक्वेशन डेवलप हो गई है, ठीक है। ये है इक्वेशन नंबर, ठीक है, ये हो गई हमारी इक्वेशन नंबर वन, ठीक है, और ये हो गई हमारी इक्वेशन नंबर टू। तो जब भी हम जो इक्वेशन नंबर वन है उसको सब्सटीट्यूट करेंगे किसमें, इक्वेशन नंबर टू में, हम लिख देंगे substitute substitute equation substitute equation one in equation two. जब भी हम इसको सब्सटीट्यूट करेंगे तो जो transmission coefficient of voltage T V, यानी कि जिसकी वैल्यू है किसके बराबर, V double dash by V के, वो निकल के आएगी। और वो क्या हो जाएगी, तो वो हो जाएगी two divide by Z S one divide by one by Z S one plus one divide by Z S two plus one divide by Z S three. ये वैल्यू यहाँ पर निकल के आ रही है, ठीक है।
ये निकल के आ रही है। जो क्या है मेरा, मैंने क्या किया यहाँ पर जो इक्वेशन नंबर फर्स्ट है उसको सब्स्टिट्यूट करा कहाँ पर, इक्वेशन नंबर टू में, यानी कि ये we dash की वैल्यू मैंने क्या कर दी यहाँ पर रख दी है, ठीक है, ये we dash है, ठीक है, ये we dash की वैल्यू मैंने यहाँ पर पुटअप करी है, तो ये यहाँ पर क्या हमको ट्रांसमिशन कॉफिशिएंट ऑफ वोल्टेज मिला। और ट्रांसमिशन कॉफिशिएंट ऑफ वोल्टेज क्या है, we double dash बटा वी, ठीक है। अब हम इसको देखो, ये एक तो एक तरीका हो गया, हम इसको और भी आगे यहाँ पर एक्सप्लेन कर सकते हैं। तो हम आगे एक्सप्लेन कैसे कर सकते हैं, तो देखो जो ट्रांसमिशन कॉफिशिएंट ऑफ वोल्टेज है, यानी कि ये है, इसको हम कैसे लिख सकते हैं, तो देखो इसको हम यहाँ पर सॉल्व करने के लिए इसको हम यदि आगे सॉल्व करेंगे तो ये कुछ इस प्रकार से बन जाएगा, we double dash बटा we is equal to ये हो जाएगा। देखो हमने क्या किया यहाँ पर, इसको हमने क्या कर दिया, एल सी एम ले लिया, तो एल सी एम ले लिया तो यहाँ पर क्या बन जाएगा, तो ये हो जाएगा Z S two into Z S three plus Z S three into Z S one plus Z S one into Z S two, ठीक है। और ऊपर क्या चला जाएगा, तो देखो जब ये इसको हम कैंसिल आउट करेंगे तो जेड एस वन से Z S one cancel out हो जाएगा, तो यहाँ बचेगा Z S two into Z S three, ठीक है। इस प्रकार से हम इसको इजी वे में भी यहाँ पर लिख सकते हैं। अब देखो एक्चुअल एग्जाम में क्या हो सकता है, एग्जाम में क्या पूछा गया, तो हमको यदि ये वाली कंडीशन दे दे, ठीक है, टी जंक्शन वाली, कि यहाँ पर जो है जो इम्पिडेंस वो टर्मिनेट हो रहा है कहाँ पर, टी जंक्शन के रूप में, ठीक है, टी जंक्शन के फॉर्म में दिया हुआ क्वेश्चन। और आपको यदि हमने पूछ लिया कि ट्रांसमिटेड वोल्टेज क्या होगा, ठीक है, तो we double dash क्या होगा, तो we double dash आप कैसे निकाल सकते हो, तो we double dash की वैल्यू निकालने के लिए आपको वी को यहाँ पर मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। ये वी क्या है, इंसिडेंट वेव का वोल्टेज है, तो ये वी यदि यहाँ पर चला गया तो आप यहाँ पर जो वोल्टेज वो निकाल सकते हो। तो आप यहाँ पर हमको यदि पूछा गया, ठीक है, कि जो ट्रांसमिटेड वोल्टेज होगा वो क्या होगा, तो ट्रांसमिटेड वोल्टेज we dash क्या हो जाएगा, तो ये हो जाएगा two into V Z S two Z S three divide by Z S two Z S three plus Z S three Z S one plus Z S one Z S two, ये हो जाएगा हमारा वोल्टेज। कौन सा वोल्टेज, ये हो जाएगा हमारा ट्रांसमिशन वोल्टेज, ठीक है। तो ये तो हो गया मेरा क्या, ट्रांसमिशन कॉफिशिएंट ऑफ वोल्टेज हो गया, ठीक है। जो नेक्स्ट कॉफिशिएंट होगा वो क्या हो सकता है, तो जो नेक्स्ट कॉफिशिएंट होगा वो हो जाएगा हमारा ट्रांसमिशन कॉफिशिएंट ऑफ करंट, ठीक है, ट्रांसमिशन कॉफिशिएंट ऑफ करंट। जो टी आई होगा वो क्या हो जाएगा, तो जो टी आई होगा वो हो जाएगा, देखो यहाँ पर जो जेड एस वन रखा है ना, इसकी जगह हम क्या पुटअप कर देंगे, तो ये जेड एस वन की जगह पुटअप कर देंगे हम ये जेड एस टू, ठीक है। तो ये इस प्रकार हो जाएगा two divide by Z S two divide by one by Z S one plus one by Z S two plus one by Z S three, ठीक है। आप इसको आगे भी यहाँ पर एक्सप्लेन कर सकते हो, ठीक है, आप इसको आगे भी बढ़ा सकते हो। आगे बढ़ाने के लिए आपको क्या मिलेगा, तो जो ट्रांसमिशन कॉफिशिएंट है आप करंट जो मिलेगा वो इस प्रकार से होगा कि जो जेड एस टू है वो गायब हो जाएगा, इसकी जगह यहाँ पर क्या आ जाएगा, जेड एस वन आ जाएगा। तो ये हो जाएगा टी आई हो जाएगा I dash I double dash बटा I is equal to, ठीक है, तो ये टी आई क्या हो जाएगा, I double dash बटा आई, जो कि हो जाएगा two Z S three Z S one divide by, ये तो हमारा क्या हो जाएगा, सेम हो जाएगा, तो ये हो जाएगा जेड एस टू से Z S three plus Z S three से Z S one plus Z S one से जेड एस टू। तो इस प्रकार से हम इसको लिख भी सकते हैं। ये मैंने क्यों बताया, क्योंकि अगेन आपको यदि यहाँ पर ट्रांसमिटेड करंट की वैल्यू पूछ ली तो आपको यदि ये इंफॉर्मेशन दी हो तो आप यहाँ पर I double dash की वैल्यू यानी कि ट्रांसमिशन करंट की वैल्यू निकाल सकते हैं, ठीक है। ये तो हो गया हमारा क्या, ट्रांसमिशन कॉफिशिएंट ऑफ वोल्टेज और ट्रांसमिशन कॉफिशिएंट ऑफ करंट हो गया, ठीक है। अब नेक्स्ट जो है है ना, वो हमको यदि फाइंड करना है तो वो हम क्या करेंगे, अब यहाँ पर रिफ्लेक्शन कॉफिशिएंट को हम कैसे लिख सकते हैं टी जंक्शन के केस में, तो उसकी हम बात करेंगे, ठीक है। तो उसकी बात भी हम यहीं पे कर लेते हैं। तो जो जो रिफ्लेक्शन कॉफिशिएंट होगा ऑफ वोल्टेज वो क्या हो जाएगा, ठीक है, तो जो रिफ्लेक्शन कॉफिशिएंट ऑफ वोल्टेज होगा उसके लिए रिफ्लेक्शन कोएफिशिएंट ऑफ, इसको हम यहाँ दिखाते हैं। तो जो रिफ्लेक्शन कोएफिशिएंट ऑफ वोल्टेज क्या हो जाएगा, रिफ्लेक्शन कोएफिशिएंट, ठीक है, तो ये रिफ्लेक्शन कोएफिशिएंट में हम पहले बात करेंगे वोल्टेज के लिए, ठीक है। तो वोल्टेज के लिए क्या होगा, तो वोल्टेज के लिए हो जाएगा वन डिवाइड बाय जो मेन लाइन था उसका सर्ज इम्पिडेंस क्या हो जाएगा जेड एस वन माइनस ये हो जाएगा one by Z S two plus one by Z S three, ठीक है, डिवाइड बाय अगेन जो हमारा जो नीचे वाला पार्ट है वो ए जी टी सेम हो जाएगा, तो ये हो जाएगा Z S one plus one by Z S two plus one divide by Z S three, ठीक है। तो ये हो जाएगा हमारा क्या, रिफ्लेक्शन कोएफिशिएंट ऑफ वोल्टेज हो जाएगा। क्या हो जाएगा, रिफ्लेक्शन कोएफिशिएंट ऑफ वोल्टेज, ठीक है। आप इसे और भी आपके तरीके से आप इसको आगे यहाँ पर सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। और जो रिफ्लेक्शन कोएफिशिएंट ऑफ करंट होगा वो क्या हो जाएगा, तो जो रिफ्लेक्शन कोएफिशिएंट ऑफ करंट होगा उसमें क्या होगा, ये जो वैल्यू होगी ये आगे आ जाएगी, ठीक है। तो ये आगे आ जाएगी तो किस प्रकार हो जाएगा, तो ये हो जाएगा one divide by Z S two plus one divide by Z S three minus one divide by Z S one divide by one by Z S one divide by Z S two plus one divide by Z S three. तो ये हो गया हमारा क्या, रिफ्लेक्शन कोएफिशिएंट ऑफ करंट। क्या हो जाएगा, तो ये हो जाएगा हमारा reflection coefficient of coefficient of current. कौन से केस की हम बात करें, तो जो हमारा फर्स्ट केस था जिसमें हम बात कर रहे थे टी जंक्शन की, ठीक है, टी जंक्शन के या फिर पैरेलल लाइन वाले केस की बात कर रहे थे। ये हो गया हमारा फर्स्ट केस हमारा कंप्लीट हो गया है, ठीक है। तो हमने देख लिया यहाँ पर, तो देखो ये हमारा क्या हो जाएगा, ट्रांसमिशन कोएफिशिएंट ऑफ वोल्टेज हो गया, ये ट्रांसमिशन कोएफिशिएंट ऑफ करंट हो गया, ठीक है। इसी प्रकार ये हो जाएगा रिफ्लेक्शन कोएफिशिएंट ऑफ वोल्टेज और ये हो जाएगा रिफ्लेक्शन कोएफिशिएंट ऑफ करंट। कौन से केस के लिए, टी जंक्शन वाले केस या पैरेलल लाइन के लिए। अब हम सेकंड केस की बात करेंगे।
तो हम नेक्स्ट जो है सेकंड हमारा क्या है, केस टू, ठीक है। केस टू जिसमें हम क्या बात करेंगे, केस टू जो होगा जिसमें कि जो लोड इम्पिडेंस होगा वो क्या होगा, वो not equal to surge impedance, ठीक है, है ना। ये क्या है, load impedance is not equal to surge impedance, मतलब ये एक लॉसलेस लाइन नहीं होने वाली है, ठीक है। ये वाला केस, तो इस केस में क्या होगा, तो इस केस में देखो ये तो हमारा क्या हो जाएगा, सर्ज इम्पिडेंस होगा यहाँ के लिए, ठीक है। ये क्या हो जाएगा हमारा सर्ज इम्पिडेंस हो जाएगा, जो कि किस बराबर है, जेड एस वन के बराबर है। बट यहाँ पर जो है जेड एस टू है उसकी वैल्यू किसके बराबर हो जाएगी, जेड एल के बराबर है, ठीक है। जो जेड एस टू है वो क्या है, जेड एल है। इसी प्रकार हम यहाँ पर बात करें तो जो जेड एस थ्री हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, इनफाइनाइट हो जाएगा ना। जेड एस थ्री क्या हो जाएगा हमारा, इनफाइनाइट हो जाएगा। तो हम ये कह सकते हैं कि जो ट्रांसमिशन हो रहा है इधर, तो यहाँ पर क्या है, ये सर्ज इम्पिडेंस नहीं है, है ना, लोड इम्पिडेंस सर्ज इम्पिडेंस के बराबर नहीं है। तो इस केस में हम यदि बात करें तो जो ट्रांसमिशन कोएफिशिएंट ऑफ वोल्टेज होगा वो क्या होगा, जो ट्रांसमिशन कोएफिशिएंट ऑफ वोल्टेज होगा V double dash by V, ठीक है, क्या हो जाएगा, V double dash by V। अब इसको हमने क्या लिखा था, तो इसको लिखा था हमने two by Z S one, two by Z S one, यानी कि जेड एस वन की वैल्यू क्या है, जेड एस है, तो ये हो जाएगा टू बाई जेड एस, ठीक है। और ये हो जाएगा one by Z S one, यानी कि जेड एस वन की वैल्यू क्या है, जेड एस है, प्लस ये क्या है one by Z S two, तो वन बाई जेड एस टू की वैल्यू क्या है, तो हम यहाँ पर क्या लिखे थे, जेड एस टू लिखे थे, जेड एस टू की वैल्यू क्या है यहाँ पर, जेड एल के बराबर है, ये हो जाएगा जेड एल प्लस थर्ड वाला क्या हो जाएगा one divide by Z S three, और जेड एस थ्री हमको क्या दिया हुआ है, तो जेड एस थ्री दिया हुआ है इनफाइनाइट, तो इनफाइनाइट क्या हो गया मेरा, जीरो हो गया, इनफाइनाइट क्या हो गया, जीरो हो गया, ठीक है। वन बाई इनफाइनाइट क्या हो गया, जीरो हो गया। तो जो ट्रांसमिशन कोएफिशिएंट ऑफ वोल्टेज यहाँ से निकल के आएगा वो कितना आएगा, तो जो ट्रांसमिशन कोएफिशिएंट ऑफ वोल्टेज जो है वो निकल के आएगा, ये हो जाएगा Z L plus Z S, ठीक है, ये जेड एल और ये जेड एस यहाँ आ जाएगा, ठीक है, और ये divide by Z S into Z L, और ये क्या है two divide by Z S. अब जेड एस से जेड एस यहाँ क्या कर दिया, कैंसिल कर दिया, और मेरा जेड एल क्या है ऊपर आ जाएगा। तो जो ट्रांसमिशन कोएफिशिएंट है, है ना, ट्रांसमिशन कोएफिशिएंट है आप वोल्टेज है, ये कितना हो जाएगा, तो ये हो जाएगा V double dash by V is equal to two Z L divide by Z L plus Z S, ठीक है, तो ये हो जाएगा हमारा क्या, ट्रांसमिशन कोएफिशिएंट ऑफ वोल्टेज। कौन से केस के लिए, तो ये हो जाएगा हमारे फर्स्ट केस के लिए। ये हो जाएगा हमारा क्या, ट्रांसमिशन कोएफिशिएंट ऑफ वोल्टेज हो जाएगा। ठीक है, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, इसकी हेल्प से हम, है ना, इसकी हेल्प से हम बहुत सारे यहाँ पर आगे ड्रा करने वाले हैं, केस ड्रा करने वाले हैं। ठीक है, ये हो जाएगा हमारा क्या, ट्रांसमिशन कोएफिशिएंट ऑफ वोल्टेज। इसी प्रकार देखो हमें ये पता है कि यहाँ पर जो ट्रांसमिशन कोएफिशिएंट है ये है, ठीक है ना, तो हमको एक रिलेशन पता है। रिलेशन क्या पता है, रिलेशन ये पता है कि जो ट्रांसमिशन कोएफिशिएंट ऑफ वोल्टेज क्या है, तो वो हो जाएगा one plus reflection coefficient of voltage के बराबर है। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, वैल्यू पुट कर देंगे किसकी, ट्रांसमिशन कोएफिशिएंट ऑफ वोल्टेज की। तो यहाँ से हम देखेंगे तो जो रिफ्लेक्शन कोएफिशिएंट ऑफ वोल्टेज है उसे हम कैसे लिख सकते हैं, तो रिफ्लेक्शन कोएफिशिएंट ऑफ वोल्टेज को लिख सकते हैं हम क्या, transmission coefficient of voltage minus one. अब जब हम इसकी वैल्यू पुटअप करेंगे तो क्या आएगा, तो ये हो जाएगा two Z L divide by Z L plus Z S minus one. तो जो रिफ्लेक्शन कोएफिशिएंट ऑफ वोल्टेज है वो क्या आएगा, तो जो रिफ्लेक्शन कोएफिशिएंट ऑफ वोल्टेज है Z L plus Z S, ये तो नीचे आएगा ही सही। अब ये यहाँ पर आएंगे दोनों, ठीक है, ये यहाँ पर दोनों आएंगे तो आगे क्या सॉल्व कर सकते हैं हम इसको, ठीक है, हम इसको आगे कैसे सॉल्व कर सकते हैं, तो ये जेड एल और जेड एस यहाँ पर आएंगे तो दोनों निगेटिव हो जाएंगे, तो टू जेड एल में से एक जेड एल घटाएंगे तो क्या बचेगा, two Z L minus Z L और माइनस के जेड एस, ठीक है, ये हो गया। तो ये जेड एल से जेड एल कटेगा, तो जो रिफ्लेक्शन कोएफिशिएंट ऑफ वोल्टेज होगा वो हमारा क्या हो जाएगा, तो टू जेड एल में से हम जेड एल कैंसिल आउट कर देंगे, तो एक जेड एल बचेगा डिवाइड बाय माइनस के Z S divide by divide by Z L plus Z S. तो ये हो गया हमारा क्या, रिफ्लेक्शन कोएफिशिएंट ऑफ वोल्टेज। ठीक है, कौन से केस के लिए, इस केस के लिए जिसमें कि line impedance is not equal to surge impedance. ठीक है, इसी प्रकार हम ये जानते हैं कि देखो जो आरवी है वो किसके बराबर होता है, ठीक है, आरवी जो होता है वो माइनस are आई के बराबर है, या फिर हम ये बोल सकते हैं कि जो आर आई होगा वो क्या होगा, तो आर आई क्या हो जाएगा, तो आर आई हो जाएगा negative value of R V, तो इसकी निगेटिव वैल्यू क्या हो जाएगी, Z L minus Z S divide by Z L plus Z S. तो देखो यहाँ पर जो रिफ्लेक्शन कॉफिशिएंट ऑफ करंट है वो क्या निकल के आ रहा है, तो जो रिफ्लेक्शन कॉफिशिएंट ऑफ करंट निकल के आ रहा है वो हो जाएगा क्या, Z S minus Z L divide by Z S plus Z L, ठीक है। तो यहाँ पर हम ये बोल सकते हैं, देखो यहाँ पर एक चीज ये निकल के आ रही है है ना, कि जो यहाँ पर रिफ्लेक्शन कॉफिशिएंट ऑफ वोल्टेज और रिफ्लेक्शन कॉफिशिएंट ऑफ करंट दोनों जो है मैग्नीट्यूड के फॉर्म में क्या होने वाले हैं, इक्वल होने वाले हैं। दोनों क्या होंगे, इन फॉर्म ऑफ मैग्नीट्यूड क्या होने वाले हैं, दोनों इक्वल होने वाले हैं, ठीक है। हम ये लिख सकते हैं यहाँ पर कि जो आरवी है, ठीक है, मैग्नीट्यूड के फॉर्म में तो वो दोनों आपस में एक दूसरे के बराबर होने वाले हैं, ठीक है। मैग्नीट्यूड ऑफ आरवी किसके बराबर हो जाएगा, मैग्नीट्यूड ऑफ are आई के बराबर हो जाएगा। देखो जब भी हमने फर्स्ट केस की यहाँ पर बात की थी, है ना, फर्स्ट केस की बात की थी तो फर्स्ट केस में भी हमको वही चीज देखने को मिल सकती है या नहीं भी, बट इस केस में क्या होगा, ये एग्जैक्टली जो है मैग्नीट्यूड जो होगा रिफ्लेक्शन कोएफिशिएंट ऑफ वोल्टेज जो कि magnitude of reflection coefficient of current के बराबर होगा। तो ये हो गया हमारा, ठीक है। अब हम नेक्स्ट केस में बात करेंगे, ठीक है। तो जो नेक्स्ट होगा वो हमारा क्या हो जाएगा, ट्रांसमिशन कोएफिशिएंट ऑफ करंट की बात करेंगे, ठीक है। अब जो ट्रांसमिशन कोएफिशिएंट ऑफ करंट की बात करें तो वो क्या होता है, I double dash by I होता है। क्या होता है, I double dash by I होता है, जो कि किसके बराबर होगा, वन प्लस are आई के बराबर होता है। क्या होता है, वन प्लस, क्योंकि हमने आर आई फाइंड कर लिया है तो ट्रांसमिशन कोएफिशिएंट ऑफ करंट क्या हो जाएगा, I double dash by I, जो कि होगा वन प्लस are आई के बराबर। तो हम यहाँ से देख सकते हैं, है ना, वन प्लस are आई की वैल्यू क्या हो गई, तो आर आई की वैल्यू हो जाएगी Z S minus Z L divide by Z S plus Z L. तो ट्रांसमिशन कोएफिशिएंट ऑफ करंट क्या हो जाएगा, तो ये हो जाएगा यहाँ पर Z S plus Z L plus Z S minus Z L by Z L plus Z S. अब देखो यहाँ से क्या हो जाएगा, तो यहाँ से जेड एल से जेड एल क्या हो जाएगा, कैंसिल आउट हो जाएगा। तो ट्रांसमिशन कोएफिशिएंट ऑफ करंट जो होगा वो क्या हो जाएगा, तो ट्रांसमिशन कोएफिशिएंट ऑफ करंट जो होगा वो हो जाएगा टू जेड एस। क्या हो जाएगा, two Z S divide by Z L plus Z S. तो ये जो है है ना, ये इम्पोर्टेंट है हमारे लिए, ठीक है। इनकी हेल्प से हम नेक्स्ट सारे केस हमारे आसान हो जाएंगे। इनको एक बार यदि आपने अच्छे से याद कर लिया, ठीक है, एक बार इनको अच्छे से याद कर लिया तो इसके बाद सारे केसेस हम यहाँ पर जो नेक्स्ट केसेस हैं वो आराम से हम ड्रा कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर एक तो ये फर्स्ट केस और एक सेकंड केस, ठीक है। पहला केस टी जंक्शन वाला और जो सेकंड केस है Z L is not equal to Z S वाला, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इनको यदि आपने अच्छे तरीके से कर लिया तो आप आगे के केस आराम से ड्रा कर सकते हो और इनसे रिलेटेड यदि कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आप आराम से उसको हैंडल कर सकते हो, ठीक है। तो फ्रेंड्स I hope कि आपको मजा आ रहा होगा, ठीक है। अब ऐसे ही हमारे लेक्चर पाने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, ठीक है। जय हिंद, जय Bharat, take care, bye bye, thanks.